pitaron ke pinddan के लिए भारत में सबसे पवित्र स्थान कौन सा है? हेलो दोस्तों, वैसे तो भारत में pitaron ke pinddan के लिए पचपन जगहों को बहुत महत्वपूर्ण माना गया है। इनमें गया जी का नाम सबसे पहले आता है। गया में अड़तालीस जगहों पर पिंडदान होता है। पर क्या आप जानते हैं कि देश में इतनी जगहों के बावजूद भी लोग गया जी में ही पिंडदान क्यों करते हैं? पिंडदान के लिए पूरे भारत में गया जी से अच्छी जगह नहीं है। गया जी भारत के बिहार राज्य में स्थित है, जहां पर लोग अपने pitaron ke pinddan के लिए भारत के कोने-कोने से आते हैं। देश में कई जगहों को पिंडदान के लिए महत्वपूर्ण माना गया है, लेकिन गया जी का महत्व ज्यादा है। लोग अपने pitaron की आत्मा की शांति और तर्पण के लिए बिहार के गया को ही चुनते हैं। पर क्या आप जानते हैं ऐसा क्यों है? दरअसल पुराणों में लिखा है कि अगर गया जाकर पिंडदान किया जाए तो pitaron की इक्कीस पीढ़ियां मुक्त हो जाती है। लेकिन इसके पीछे भी एक दिलचस्प कहानी है जिसके बारे में आपको जरूर जानना चाहिए। आइए जानते हैं गया धाम की कहानी। प्राचीन समय की बात है, गयासुर नाम का एक राक्षस था जिसने विष्णु भगवान की तपस्या करके उन्हें प्रसन्न किया। तपस्या पूरी होने पर उसने भगवान से वरदान मांगा कि मेरा शरीर देवताओं से भी ज्यादा पवित्र हो जाए, जो भी मेरे शरीर के दर्शन करे या स्पर्श करे वह पाप मुक्त हो जाए। भगवान विष्णु ने गयासुर को ये वरदान दे दिया। इसके बाद हालात बदल गए। लोग जमकर पाप करने लगे और बदले में गयासुर के दर्शन कर लेते। ऐसे में यह पाप बढ़ता गया और जब देवता लोग इससे परेशान हुए तब वह विष्णु जी के पास पहुंचे। भगवान विष्णु गयासुर के पास आए और कहा कि मुझे धरती पर यज्ञ करने के लिए सबसे पवित्र स्थान चाहिए। गयासुर ने कहा कि प्रभु, मुझसे पवित्र तो और कुछ नहीं है, मैं धरती पर लेट जाता हूँ, आप यज्ञ कर लीजिए। जब गयासुर लेटा तो उसका शरीर पांच कोस तक फैल गया और विष्णुजी ने यज्ञ शुरू किया और यज्ञ के प्रभाव से गयासुर का शरीर कांपने लगा। तब भगवान विष्णु ने वहां एक शिला रखी जिसे प्रेतशिला वेदी नाम दिया गया। गयासुर के त्याग से प्रभावित होकर विष्णु जी ने गया को ये वरदान दिया कि जो भी यहाँ आकर अपने pitaron का पिंडदान करेगा उसके pitaron की इक्कीस पीढ़ियां मुक्त हो जाएंगी। और यहाँ पर दूर दूर से लोग अपने pitaron के लिए पिंडदान करने के लिए आते हैं, जिनसे उनके pitaron को मोक्ष मिल सके। और गया में पिंडदान के लिए कई पवित्र जगह है। आप फल्गुन नदी, विष्णुपद मंदिर, अक्षयवट वृक्ष, सीता कुंड, रामशिला वेदी, धर्मारण्य वेदी, प्रेतशिला वेदी, कागबली वेदी जैसी जगहों पर pitaron का तर्पण कर सकते हैं।